नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं इन फिल्स टु बॉलिवूड मेरा नाम है महिस जैसा कि दोस्तों इससे पहले हम लोगों ने बात किया था कि राधे श्याम फिल्म को लेकर कि 23 अक्टूबर को यानि कि 23 अक्टूबर को बहुत बड़ा सर्प्राइज मिलने वाला फिल्म की तरब से दोस्तों इस दो बात पर खुला सा हो गया कि आखिरकार जो 23rd October को जो सर्प्राइज मिलेगा वो सर्प्राइज किया होगा दोस्तों आपको बता दे फिल्म का मोशन पोस्टर आउट होगा 23rd October को यानि कि तो 23 अक्टूबर को इस तो फिल्म रादिस या मुवी का मोस्टन पोस्टर रिवील किया जाएगा इसके बाद नेक्स्ट अपडेट है साउथ फिल्मों के सूपर स्टार एक्सन स्टार रवी तेजा की आने वाली मच अवेटेड फिल्म इसके बाद नेक्स्ट अपडेट है इंडियन सिनेमे के मश्यूर एक्टेर बाबे देवल की क्राइम ड्रामा बेस्ट वेब सीरीज जिसका नाम है आसरम आसरम चैप्टर वन आपको बताना चाहनगा दोस्तों कि इसका आप तक 9 एपिसोड आया है जो कि काफी सानदर और काफी लाजवाब है तो ऐसे में बात किजए इस वेब सीरीज की दूसरे चैप्टर के बारे में जाने की आशरम चैप्टर 2 के बारे वात करें तो आपको बता दे इस बात और खुलासा की जा गया कि बॉबी दिवल की आसरम चैप्टर 2 11 नमबर 2020 से स्ट्रीमिंग होना सुरू हो जाएगी यानि दोस्तों इसके जो एपिसोड है 11 नमबर से रिलीज होना सुरू हो जाएगे इसके बाद नेक्स्ट अपडेट है आखिरकार बॉलीवूट के नवाफ साहपली खान क्यों हुए परिसान साराली खान को क्यों मना किया कि कूली नमबर वन का प्रमोशन नहीं करो तो दोस्तों आये जानते हैं कि आखिरकार खास बात क्या हो सकती है जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि सूपर स्टार वरुन धवन और साराली खान की एक फिल्म आ रही है अपली खान ऐसा क्यों कहा कि सारा अलिखान फिल्म कूली नमबर वन का प्रमोस्न नहीं करेंगी तो दुस्तों कहीं जब़ाएं क्योंकि यूश्चार की अफिसार की मन में मिलता है बढ़ावा दिया जो कि गोविंदा भी हो सकते हैं क्योंकि पहले पार्ट में गोविंदा नचराय थे तो गोविंधा की फिल्म को डिया से वे तो प्लेकशा नंबर वारून धमन को दे दी गई इस B WAT लो काफी नहराज हैं सुएसमी ये कुछ एक कारण हो सकते हैं जो कि जिसके लिए सैपली खान ने इसे फिल्म का परचार परसार करने से मना किया प्रमोसन करने से मना किया साराली खान को